Rajnandgaon जिले के टेकाहर्रा गांव की सड़क पर भारी बारिश और घोटिया बांध के लबालब होने के बाद से पांच फीट तक पानी भरा हुआ है, जिससे जनजीवन प्रभावित हो गया है। ग्रामीणों ने पुराने पुल को तोड़कर नया पुल बनवाने के लिए कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा है।
छुरिया जनपद पंचायत के वनांचल ग्राम पंचायत घोटिया के आश्रित ग्राम टेकाहर्रा में बरसात और घोटिया बांध का पानी सड़कों पर घुटनों से छाती तक भरा हुआ है। तीन वर्ष पूर्व टिकानगढ़ से टेकाहर्रा तक प्रधानमंत्री सड़क योजना के तहत बनाए सड़क पुल काफी नीचे हैं, जिसके कारण गांव की सड़क पानी से डूब चुकी है। स्कूली बच्चों को स्कूल जाने के अलावा ग्रामीणों को अपने जरूरी सामान लाने ले जाने में काफी परेशानी हो रही है।
उसमें क्या है, नहर में अतिरिक्त पानी भरा हुआ है और जब रोड बना तो पुलिया वास्तव में वहाँ बना ही नहीं है। वो पंचायत द्वारा जो पुलिया निर्माण किया गया था उसी पर रोड बनाया गया है। तो ये निरंतर दस बारह दिन से ये पूरा समस्या है और ये हमेशा आने जाने में बहुत परेशानी होती है। टेकाहर्रा की जनता की बात नहीं है, पूरा महाराष्ट्र से लगा हुआ है, मतलब बहुत बड़ी समस्या है।
क्या है समस्या वहाँ?
आने जाने की समस्या, पानी भराव है, आने जाने की समस्या है,
पानी भराव है तो आदमी निकले आएगा जाए कहाँ, वो जब रास्ता ही बंद है तो।
आवागमन की सुविधा नहीं हो रहा है।
गांव के निचली ओर घोटिया बांध के उलट का पानी पुल से कई फीट ऊपर बह रहा है, जिससे सड़क भी पूरी तरह लबालब हो गई है। इस समस्या से निजात पाने के लिए ग्रामीण और जनप्रतिनिधियों ने कलेक्ट्रेट पहुंचकर सड़क पर बनी पुराने पुल को तोड़कर नया पुल बनाने की मांग की है। ग्रामीणों की माने तो कई बार लोक निर्माण विभाग से मांग करने के बाद भी अधिकारी अनसुना कर रहे हैं। अब देखना होगा कि कलेक्टर को ज्ञापन सौंपने के बाद कब मांग पूरी होती है। Indian News के लिए Rajnandgaon से ललित सिंह ठाकुर की रिपोर्ट।
यह एक छुरिया ब्लॉक का अंतिम ग्राम जो है महाराष्ट्र से लगा हुआ ग्राम घोटिया के आश्रित ग्राम टेकाहर्रा में विगत बीस साल पहले घोटिया का जो बांध बना है उसके आश्रित ग्राम में जाने का रास्ता जो दो हज़ार तेरह में प्रधानमंत्री सड़क बना हुआ है, वहाँ जो है पानी भराव आज की डेट में छाती भर पानी जो है भरा हुआ है। गांव वालों को आने जाने में और स्कूल के बच्चों को पढ़ाई के लिए बड़ा दिक्कत हो रहा है। इसी विषय को लेकर के माननीय कलेक्टर महोदय से हम मिलने आए हैं और उन्होंने बात कही कि हम एल डब्ल्यू ई से शासन से केंद्र सरकार की योजना से कुछ पैसा आएगा, उससे हम त्वरित निराकरण करेंगे और पुल का निर्माण कराएंगे, आश्वासन दिया कलेक्टर साहब ने।
दिए दिए
अच्छा, इसके पहले भी BJP की सरकार थी, तो इसके पहले शिकायत नहीं की?
नहीं डूबता था ना, नहीं डूबता था।
क्या है, बहुत दिन बाद ऐसी बारिश हुई है जिसमें क्या है कि इस साल क्या है हर नदी नाले उफान पे हैं और इस साल बहुत ही ज़्यादा समस्या है।
टेकाहर्रा में जो बांध बना है घोटिया का, उसके जल भराव इतना अधिक है कि टेल पॉइंट में पीछे तरफ वो घोटिया जाने के लिए ना रास्ता है, ना टेकाहर्रा जाने के लिए रास्ता है। जो पहले बना तो हुआ था पुल, वो पूरा कमर भर से ज़्यादा छाती भर गला तक पानी भरा हुआ है। ऐसे में उस गांव के लोगों को निकलने में बड़ी असुविधा हो रही है और कभी भी कोई बीमार पड़ गया, कोई तुरंत ले जाना है अस्पताल तो वो नहीं जा सकता। वो आज दस दिन से वो गांव पूरा घिरा हुआ है पानी से, तो इसलिए हम पूरे गांव वाले आए हैं और हमारे मंडल अध्यक्ष रविंद्र वैष्णव जी और संजय सिन्हा जी और गांव भर के लोग आए हैं, तो मैं भी यहाँ आया हूँ और हम लोगों ने कलेक्टर से जाके मिले हैं, उनको अपनी इनकी समस्याओं को बताए हैं। कलेक्टर ने आश्वासन दिए हैं कि हम तुरंत इन पर हम कार्रवाई करके नया पुल बनाने के हम योजना बना रहे हैं इनके।